जनरली गाइस यहाँ पर अब तक दो पेटेंट फाइल हुए हैं एप्पल की तरफ से इसके फोल्डेबल सीरीज में। यहाँ पर अगर मैं पहले पेटेंट के बारे में बात करूंगा तो एक्चुअली में फोल्डेबल नहीं है, लेकिन यहाँ पर डुअल डिस्प्ले वाला जो ना दोस्तों एक पेटेंट फाइल हुआ है, और जो दूसरा पेटेंट फाइल हुआ है वो एक्चुअल में डुअल डिस्प्ले वाला जो ना वो पेटेंट फाइल हुआ है। लेकिन गाइज यहाँ पर ज्यादातर लीक्स और रूमर्स यही आ रहे हैं ज्यादातर लेजिटिमेट सोर्सेज से कि जो फर्स्ट वाला पेटेंट फाइल हुआ है ना वो इतना कुछ ठीक नहीं है, जबकि जो एक्चुअल में फोल्ड वाला पेटेंट फाइल हुआ है वो काफी अच्छा है। और उसी के बारे में दोस्तों मैं आपसे बात करूं, अब तक जो भी इंफॉर्मेशन रिलेटेड निकल के आई है तो उससे मैं पता लग जाता है कि भाई किस तरीके का हो सकता है आईफोन foldable phone. इससे पहले गाइस अगर आप चैनल पर नए आए हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर लो और बेल नोटिफिकेशन कॉल। यहाँ पर अगर मैं दोस्तों पेटेंट डिटेल्स के बारे में ही बात करूंगा तो सबसे पहली चीज मैं आपको बता देता हूँ कि काफी टाइम से एक न्यूज निकलती हुई आ रही है कि आईफोन 15 सीरीज में जनरली 15 प्रो और 15 अल्ट्रा में हमें एक्चुअल में फिजिकल बटन्स देखने के लिए नहीं मिलेंगे। जी हाँ, मतलब डिजाइन में काफी जबरदस्त चेंज आ सकता है आईफोन 15 अल्ट्रा और 15 प्रो में। अब यहाँ पर जो फिजिकल बटन है उसकी जगह पर company solid state volume buttons देने वाली है, जो कि एक हैप्टिक फीडबैक वाले बटन रहेंगे, लेकिन वो इस तरीके से फील होंगे कि वो एक्चुअल में वहां पर बटन है लेकिन वो एक हैप्टिक फीडबैक रहेगा। अब यहाँ पर गाइज इस पैटर्न को देख के समझ में आ रहा है कि इसमें कंप्लीटली जो है ना दोस्तों वो सेंसर वाला फोन रहेगा, मतलब इसमें बिल्कुल भी जो है ना वो बटन्स नहीं रहेंगे। अब यहाँ पर हो सकता है कि कंपनी शुरुआत जो है इस चीज की आईफोन 15 सीरीज से कर दे। अब यहाँ पर गाइस इसमें स्क्रीन टू बॉडी रेशियो भी इतना जबरदस्त होगा कि इसमें जो सेंसर्स रहेंगे वो भी एकदम फाइन लाइन से होंगे, मतलब कि आपको जो ना प्रॉपरली देखना पड़ेगा तब जाके वो सेंसर आपको दिखेगा और वहां पर टच करके अपने फोन को ऑपरेट कर पाओगे। विच मींस कि इसमें एक ही मतलब हो सकता है कि कंपनी को जो स्क्रीन टू बॉडी रेशियो है वो काफी अच्छा देना होगा। और दूसरी चीज इसमें जो टच कंट्रोल्स है ना दोस्तों वो काफी अलग तरीके से होंगे, ऐसा पेटेंट में फाइल किया गया है। अब यहाँ पर कुछ ऐसी न्यूज है कि अगर ये फोल्ड हो जाएगा उसके बाद में जब यूजर को इसको ऑपरेट करना होगा तो यहाँ पर वो इस तरीके से ऑपरेट तो कर पाएगा ऑब्वियसली, लेकिन कंपनी उसके रेयर में भी ना पूरा टच पैड दे देगी जहां पर से वो अपने फोन को इजीली ऑपरेट कर पाएगा। विच मीन्स कि कुछ मान लो इस तरीके का फोन होगा और यहाँ पर यूजर कुछ इस तरीके से पकड़ के ऐसा बैक साइड से मतलब रेयर से उसको ऑपरेट कर पाएगा। तो अब तक जो गाइज इंफॉर्मेशन निकल के आई है आईफोन फोल्डेबल फोन के पेटेंट को लेके वो यही चीज, उसमें गाइज हमें काफी जबरदस्त अपग्रेड्स देखने के लिए मिल सकते हैं। और एक अपग्रेड ये हो सकता है कि आईफोन जो फोल्डेबल फोन रहेगा उसमें हमें एप्पल पेंसिल का भी सपोर्ट मिलेगा। अब यहाँ पर कंपनी साथ में एप्पल पेंसिल देगी या तो फिर आपको अलग से परचेस करना पड़ेगा, कुछ बता नहीं सकते। मेरे हिसाब से 99.9% अलग से परचेस करना पड़ेगा। जब कंपनी चार्जेस प्रोवाइड नहीं कर रही तो वो क्या देंगे। यहाँ पर गाइस देखिए एक चीज देखिए हमने फोल्डेबल फोन्स में जो कि काफी मेजर प्रॉब्लम है और शायद अब तक उसको कोई सॉल्व नहीं कर पाया है। जब फोन्स को फोल्ड कर देते हैं और काफी टाइम तक उसको यूज करते रहते हैं तो बीच में जहां पर हिंज मैकेनिज्म रहता है वहां पर काफी विजिबल रिंकल्स आ जाते हैं जो ऑब्वियसली काफी बेकार लगते हैं जब उसको डे टू डे टाइम पे हम यूज करेंगे तो। अब यहाँ पर गाइस सैमसंग ने उसको कुछ इस तरीके से हैंडल करने की कोशिश करी है कि अपने फोन में स्टार्टिंग में कवर डिस्प्ले देना शुरू कर दिया। कवर डिस्प्ले से क्या होता था कि जब भी यूजर को जनरली कोई ऐसा काम रहता था तो वो कवर डिस्प्ले पे कर देता था, लेकिन उसके बाद में जब यूजर को फोल्ड ओपन करना है तो वहां पर फिर बाकी का जो ना वो बड़ी स्क्रीन में कुछ भी आप कंटेंट एंजॉय कर पाते हो। तो इससे गाइस क्या होता था कि जब आप फोन को बंद खोल बंद खोल कर रहे हो तो वो जो है ना ज्यादा रिपीट नहीं होता था, जिसकी वजह से वहां पर रिंकल्स कम आते थे या काफी टाइम के बाद में आते थे। लेकिन अब यहाँ पर जब हम पेटेंट को देखेंगे एप्पल के, तो इसमें दोस्तों हमें कोई हिंज मैकेनिज्म भी नहीं दिखता है अगर इस पेटेंट को ही हम लेके चलेंगे तो। यहाँ पर गाइस देखिए मैं एक ही चीज समझता हूं कि एप्पल जब भी कोई भी फीचर अपने फोन में इंप्लीमेंट करता है, भले वो थोड़े टाइम के बाद में इंप्लीमेंट करता है, लेकिन उसको काफी अच्छे तरीके से इंप्लीमेंट करता है, मतलब उसमें कुछ ऑब्वियसली फ्लॉज इतना नहीं होता है। अब यहाँ पर आप देख लो ऑलवेज ऑन डिस्प्ले, काफी टाइम के बाद में आईफोन 14 सीरीज में हमें ऑलवेज ऑन डिस्प्ले देखने को मिलता है, लेकिन उसमें काफी ज्यादा कस्टमाइजेशन कंपनी ने आपको दे दिया है, तो वो काफी अच्छी चीज लगती है। मे बी शायद इसकी वजह से कंपनी कुछ ना कुछ ऐसी टेक्नोलॉजी लेके आए अपने फोल्डेबल आईफोन्स में, जहां पर जब उसको फोल्ड करेंगे तो वो रिंकल्स जो है ना वो इतने नहीं हुए, क्योंकि ऑब्वियसली वो काफी मेजर पार्ट दिखता है आपके यूजर एक्सपीरियंस को खराब करने के लिए। तो गाइस फाइनली यही रिपोर्ट निकल के आई थी अब तक फोल्डेबल आईफोन्स को लेके। वैसे जैसे जैसे अपडेट्स आते रहेंगे इंशाल्लाह हम चैनल पे डालते रहेंगे। अगर आपने अब तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लो, बेल नोटिफिकेशन कॉल पे रख लो, और आपका क्या कहना है इसके बारे में मुझे जरूर से बताना। जो भी इंफॉर्मेशन आपके पास में रहेगी कमेंट्स कॉलम में जरूर से बताना। Instagram पे भी हमको फॉलो कर लो, उसको भी दोस्तों मैं वीडियोस डालते रहता हूँ टाइमली बेसिस पे। चलिए दोस्तों फिर इंशाल्लाह मैं मिलता हूँ आपसे अपने अगले वीडियो में। जय हिंद।